बिहार के किसी गी कॉलेज, यूनिवर्सिटी या इंस्टिट के बारे में पूरी पूरी जानकारी के लिए एक मातर यूट्यूब चैनल स्टूडेंट ओब बिहार 1 to 1 दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे top 10 college of मध्यपूरा यानि मध्यपूरा के best college कौन है दोस्तों आप लोग से एक छोड़ा सारी क्वेस्ट है अगर आप मध्यपूरा के टॉप कॉलेज के बारे में पूरी जानकारी लेना चाहते हैं तब तो आप इस वीडियो को एक बार इंड तर शरूर देखें क्योंकि हमारी वीडियो में कॉलेज के बारे में काफी डीटेल स जानकारी दिया जाता है तो चलिए दोस्तों वीडियो को कंटिन्यू करते हैं तो दोस्तों मध्यपूरा के टॉप 10 कॉलेज के लिस्ट में नमबर बन पे हैं मंडल कॉलेज औफ इंजिनियरी दोस्तों इस कॉलेज का पूरा नमें बिंदेश्वरी पर साथ मंडल कॉलेज इंजिनियरी दोस्तों यह कॉलेज मजरहार्ट में ताथा इसके अस्थापना होई थी 2016 इस पी यह कॉलेज एक यू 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 निवर्सिटी से अफ्लियेटेड हैं तथा ए आई सीटी द्वारा एप्रोब्ट हैं दोस्तों इस कॉलेज से आप बी या बीटेक में कोर्स कर स कर सकते हैं इस कॉलेज से आप सीवील एंजिनियरिंग मेकेनिकल इंजिनियरिंग कंप्यूटर साइंसे इंजिनियरिंग तता ferja ई-ộc्र्यू एंट इलेक्रीक एंच से एबीटेक कर सकते हैं दोस्तों यह मधरपूरा की सान क्यूंकि इस कलेज में क्लेशर्फ बढ़ाई ही नहीं होता है बलकि यहां से पढ़ने पर आपको जोब भी मिल जाता है और जोब भी क्या कमाल का मिलता है दोस्तों इस कॉलेज में 60 से 70 परसेंट बच्चों को जोब मिल जाता है तथा इस कॉलेज का अब तक की हाइस्ट पैकेज है 35 लाख रुपीज जबकि एबरेज दोस्तों यह कॉलेज रसलपूर धूरिया में तथा इसके अस्थापना होई थी 2016 की यह कॉलेज एस्टी पटना द्वारा एफलिएटेड है तथा ए आई सीटी द्वारा एप्रोब्ट है दोस्तों यह एक पोली टेकनिक कॉलेज है इसलिए यहां से आप डिपलोमा इंजि कॉर्स कर सकते हैं। माद्धपूरा के 10 रिस्टमे किस्ट इस है कॉलेज का पूरा नाम है दोस्तों जन्नाइक करपूरी ठाकुर मेडिकल कॉलेज एंड होस्पीटर यह कॉलेज सिंग हेश्वर में तथा इसके अस्थापना होई थी 2020 में दोस्तों यह कॉलेज EKU University से affiliated है तथा NMC द्वारा recognized है दोस्तों यह एक medical कॉलेज है इसलिए यहां से आप डॉक्टरी की पढ़ाई कर सकते हैं इस कॉलेज से आप MBBS में डिगरी पराप्त कर सकते हैं इसके बाद मधपूरा के टॉप 10 कॉलेज के दोस्तों चार नमर पे है कॉलेज दोस्तों यह कॉलेज भी मधपूरा में ही है ताथा इसके अस्थापना होई थी 1978 पर यह कॉलेज BNMU University से affiliated है ताथा PCI द्वारा approved है दोस्तों यहां एक लोग कॉलेज है इसलिए यहां से आप कानून की पढ़ाई कर सकते हैं इसके बाद मधपूरा के टॉप 10 कॉ कॉर्परसाद कॉलेज यह कॉलेज भी मधपूरा में ही है तथा इसके अस्थापना होई की 1953 दोस्तों यह कॉलेज भी BNMU University से ही affiliated है ताथा UGC द्वारा रिकोनाइस्ट यहां से आप आईए आईए आईएसी बीए बीएसी एम में में सी बीसी ए बीबीए बीटीस पी बी कॉलेज के बाद दोस्तों मधपूरा के टॉब 10 कॉलेज के रिलिस्ट दे नमर के है SG कॉलेज इस कॉलेज पुरा नामैं पार्वाटी साइंस नौस्त दोस्तों यह कॉलेजbin मधपूरा में तिथा इसके अस्थापना होई थी 1978 इस्टू में यह कॉलेज भी दोस्तों BNMU यूनिवर्सिटी से ही एफ्लियेटेड है तथा NAAC और UGC द्वारा रिकॉनाइज़ थे तथा NCTE द्वारा एप्रोब्ड भी है दोस्तों इस कॉलेज से आप IA, IAC, ICOM, BA, BAC, BCOM, BA तथा BCA से कोर्स कर सकते हैं इस कॉलेज के बाद मध्यपूरा के टॉप 10 कॉलेज के दिजिश्ट में साथ नमर पे है मध्यपूरा कॉलेज दोस्तों यह कॉलेज भी मध्यपूरा में ही है तथा इसकी अस्थापना हुई थी 1984 से इस पी में यह कॉलेज भी दोस्तों BNMU University से ही Affiliated है तथा UGC और NCTE दोरा Approved है दोस्तों यहां से भी आप BA, BCOM, BAC, BCA, BBA, BA तथा DEI, ED से कोर्स कर सकते हैं इस कॉलेज के बाद मध्यपूरा के टॉप 10 कॉलेज के लिष्ट में आप नमर पे है आर पी एम कॉलेज दोस्तों इस कॉलेज का पूरा नाम है रगुनंदन परसाद मंडल डेगरी कॉलेज यह कॉलेज तुनियाही उतरवारी में तता इसके अस्थापना हुई थी 1985 से दोस्तों यह कॉलेज भी इसके बाद मध्यपूरा के टॉप 10 कॉलेज के लिष्ट में नमर पे है इस कॉलेज का पूरा नाम है दोस्तों भुपेंदर नरायन मंडल वानीज कॉलेज दोस्तों यह कॉलेज साहुगड मध्यपूरा में तका इसके अस्थापना हुई थी 1989 यह कॉलेज भी बी एन एम यू यू यूनिवर्सिटी जहीं एफ्लियेटेड है तका यू जी सी द्वारा रिकॉलाइस्ट है इस कॉलेज से आप बी ए बीकम और बीसी से कॉस कर सकते हैं दोस्तों इस सब्सक्राइब दोस्तों यह कॉलेज लालु नगर मध्यपूरा में तथा इसके अस्थापना हुई थी 1986 इसके दोस्तों यह कॉलेज भी बी एन एम यू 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 उनिवर्सिटी से ही एफलेटेड है यहां एक ओमेन कॉलेज है इसलिए यहां पर सिर्फ महिलाओं का है कौन कौन कोर्स से डिगरी पराप्त कर सकते हैं दोस्तों आज का यह वीडियो आपको कैसा लागा हमें जरूर बताए तथा वीडियो अगर अच्छी लगे है तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना मिलें और हां बिहार के किसी भी कॉलेज यूनिवर्सिटी या इं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें